हेलो एवरीवन, कैसे हो आप लोग? I hope भाई हमेशा की तरह आप लोग गर्दा उड़ा रहे हो। और आज गर्दा उड़ाने के लिए फाइनली हम लोगों ने ये फ़ोन परचेस किया है भाई अमेजॉन से, Narzo 70 Pro 5G। ये करीब एक सौ अट्ठाईस जी बी जो है बीस हज़ार का आता है और दो सौ छप्पन जी बी बाईस हज़ार का आता है। डिस्काउंट वगैरह करके आपको बीस हज़ार में दो सौ छप्पन जी बी लगभग मिल जाना चाहिए। हम लोगों ने ऑर्डर किया था तो हम लोग को एक बड्स भी मिल गया है, टी थ्री हंड्रेड बड्स मिल गया, तो काफ़ी अच्छा डील आप कर सकते हो। और सबसे पहले हम लोगों ने इसको किया है अपडेट, उसके बाद अभी रिव्यू कर रहे हैं। तो इस फोन में भाई मिलता है आपको डायमेंसिटी सेवेंटी फिफ्टी प्रोसेसर, जो कि ठीक ठाक आपको डे टू डे लाइफ के लिए काम कर जाता है। हम लोगों ने जितना यूज़ किया कहीं भी कोई लैग वगैरह नहीं फील हुआ है। एंड्रॉयड 14 है और प्री इंस्टॉल्ड ऐप काफ़ी सारा मिलता है, लेकिन अच्छी बात है कि आप बहुत सारे ऐप्स को अनइंस्टॉल कर सकते हो, डिसेबल भी कर सकते हो, जो कि बाकी सारे फ़ोन्स में जल्दी नहीं होता। तो ये सब चीज़ हमको इसका काफ़ी अच्छा लगा। आउटडोर विजिबिलिटी में डिस्प्ले भी बहुत बढ़िया था, 6.7 इंच का डिस्प्ले है, H D R ten plus के साथ आता है, 2000 निट्स का पीक ब्राइटनेस देता है, लेकिन नॉर्मल मोड में इतना नहीं है, ये एच डी आर मोड वगैरह में है। 92% स्क्रीन टू बॉडी रेशियो वगैरह है, सब कुछ बहुत बढ़िया है। जो एक फालतू चीज़ हमको लगा वो एयर जेस्चर जो है वो लगा है, वो कहीं से भी यूजफुल चीज़ हमको नहीं, प्रैक्टिकल चीज़ हम बोले तो नहीं लगा। आप में से कुछ लोगों को यूज़ करना है तो यूज़ कर सकते हैं। बात करते हैं जो इंपॉर्टेंट चीज़ होता है, जैसे कि आईपी सर्टिफिकेशन मिल जाता है 54 का, इसमें रेन वाटर टच मिल जाता है, जिसमें बारिश वगैरह में आप टच करना है तो आप आराम से उसको यूज़ कर सकते हो। और इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट, ये तीनों काम का चीज़ मिल जाएगा। बैटरी बड़ा है, पाँच हज़ार एम एच का बैटरी है, और रियलमी का यू आई में बैटरी अच्छा चलता है, 67 वाट का चार्जर आपको बॉक्स में मिल जाता है। और इसमें एक और फीचर है जो कि इमेज को आप टच करोगे, होल्ड करोगे तो आप उसको कॉपी पेस्ट कर सकते हो। तो ये सब चीज़ें जो है कुछ अच्छी चीज़ें हमको लगी। अब बात करते हैं कैमराज का भाई, क्योंकि कैमरा जो है इस फोन का बहुत बड़ा प्लस पॉइंट होता है। यहाँ पे आपको प्राइमरी कैमरा जो है 50 मेगापिक्सल का सोनी I am x eight ninety मिल जाता है ओ I S के साथ। ये one by one point five six inch का सेंसर है और एफ वन पॉइंट एट एट के साथ आता है, मतलब एफ वन पॉइंट नाइन आप कह सकते हो। ट्वेंटी फोर एम एम का वाइड है। ये काफ़ी ज़्यादा पावरफुल और कैपेबल सेंसर है जो कि प्रीमियम फोन्स में आपको मिलता है। इस फोन में फाइनली आपको मिल गया है।
तो शटर लैग देखते हैं इस फ़ोन का। कैमरा ओपन किया हम लोगों ने, फोटो मोड में गए, कैमरा स्विच किए और वन टू थ्री, बहुत ही ज़्यादा भाई शटर लगे इसमें। आ, दो तीन फ़ोटो लेने के बाद ये रुक जा रहा है। तो देखते हैं कितना फ़ोटोज़ ये ले पाता है। एक दो फ़ोटोज़ ले लेगा आपको, दो तीन फ़ोटोज़ ले लेगा कि क्या सिचुएशन है। एंड काफ़ी कम फ़ोटोज़ है, सोलह ही फ़ोटोज़ है, तो आपको शटर लैग इसमें जो है काफ़ी ज़्यादा मिलेगा। सोलह फ़ोटोज़ टोटल है।
तो अगर प्राइमरी कैमरा का फ़ोटोज़ वगैरह देखोगे तो पहला चीज़ आप नोटिस करोगे कि शार्पनेस, डिटेलिंग ये सब काफ़ी बढ़िया है। कॉर्नर टू कॉर्नर आपको मिल जाएगा, उसमें कोई भी कंसर्न वाला चीज़ हमको बिल्कुल भी नहीं दिखा। बहुत अच्छा बैलेंस करता है। बस ग्रीन्स को थोड़ा सा ज़्यादा ग्रीन करता है, ब्लू को थोड़ा ज़्यादा ब्लू करेगा, थोड़ा सा बूस्ट करता है कलर्स, ये चीज़ आप नोटिस करने को मिल जाएगा। Ready to go social media, ready to go photos आपको दे देता है। एडिटिंग का ज़्यादा ज़रूरत आपको पड़ेगा नहीं। अगेंस्ट द लाइट वाले फोटोज़ में बस ये चीज़ फील हुआ कि हाईलाइट्स को तो अच्छा मेंटेन करता है, बस शैडोज़ को थोड़ा और बूस्ट कर सकता था। शैडोज़ को और बूस्ट करता तो थोड़ा ज़्यादा बेहतर फील होता फोटोज़। वैसे ठीक है, ह्यूमन सब्जेक्ट में भी अच्छा मेंटेन कर लेता है। ये है कि आपको फेस को प्रायोरिटी देगा, फेस को ब्राइट ब्राइट करने का पूरा कोशिश करता है।
लो लाइट वाले फोटोज़ में भी हम लोगों ने जितना भी देखा बहुत कम नॉइज़ के साथ फोटोज़ रहता है। ये लो लाइट सेंसर है तो काफ़ी अच्छा लो लाइट में एक्सट्रीम डार्क में भी फोटोज़ मिल जाता है। और आप फ्लैश से भी जो फोटोज़ लोगे उसका एक्सपोजर हैंडलिंग भी जो है काफ़ी बढ़िया आपको मिलेगा।
और अगर आप चैनल पर नए हो तो मेरा नाम है सौरभ और हम लोग आपको हेल्प करते हैं एक अच्छा कैमरा फ़ोन चूज़ करने में, या फिर कैमरा के ऊपर हम लोग फीचर वीडियोस बनाते हैं ताकि आपको हेल्प हो सके अगर आप फोटोग्राफी वगैरह करते हो तो। और आपको क्या करना है, हम लोग को सपोर्ट करना आगे बढ़ने में, तो कैसे करोगे आपको पता है, सब्सक्राइब और लाइक कमेंट शेयर करके। एंड अगर आपको कुछ क्वेश्चन क्वेरी है तो saurav anuraj और मियाँ वाला के नाम से मेरा Instagram आईडी है, वहाँ पे जाके आप पूछ सकते हो कि इस फ़ोन में अगर कोई भी डाउट वगैरह है, जैसे कि आपको इस फ़ोन में रॉ फोटोज़ का कंट्रोल मिलता है या नहीं, कुछ भी ऐसा रिलेटेड, तो आप वहाँ जाके पूछ सकते हो। तो अल्ट्रा वाइड का बात करें तो ये 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड है, ये वन बाई फोर इंच का सेंसर है और काफ़ी छोटा सेंसर है ये, पहले से जो चला आ रहा है वही सेंसर आपको मिलता है। ये F two point two aperture के साथ आता है।
तो अगर अल्ट्रा वाइड के फ़ोटोज़ का बात करेंगे तो यहाँ पे वाइडर व्यू जो है जीरो पॉइंट सिक्स एक्स का जो आता है वही आपको मिलेगा। ठीक ठाक फ़ोटोज़ है, ज़्यादा आप एक्सपेक्ट मत करना इससे, नॉर्मल फ़ोटोज़ वगैरह क्लिक करो कोई इशू नहीं है। डे टाइम में भी आपको कॉर्नर पे शार्पनेस वगैरह जो है ठीक ठाक मिलता है, अगर आप लाइट वगैरह में फ़ोटोज़ वगैरह लेते हो तो वहाँ तक काम चल जाएगा। बस आप अगेंस्ट द लाइट फ़ोटोज़ जो है नहीं मत लेना। यहाँ पे देख सकते हो कॉर्नर पे आपको कितना ज़्यादा नॉइज़ और डिटेल्स जो है वो ख़त्म हो जाता है। डे टाइम में फ़ोटोज़ लो वहाँ पे बढ़िया फ़ोटोज़ वगैरह निकाल देगा। ह्यूमन सब्जेक्ट भी ठीक ठाक आपको मेंटेन कर लेता है, उसमें भी कोई मेजर कंसर्न वाला चीज़ हमको नहीं दिखा है जिसको आप बोल सकते हो। बस थोड़ा सा ब्राइट करने के चक्कर में ज़्यादा रहेगा फेस देखते ही। लो लाइट में आप जैसे ही मूव करोगे यहाँ पे स्ट्रगल करेगा। ये सेंसर उतना कैपेबल होता नहीं है और प्रोसेसर भी उतना ज़्यादा नहीं है कि आपको अच्छा फ़ोटो निकाल के दे। बस आप फ्लैश यूज़ कर सकते हो। तो ये डे टाइम में ब्राइट लाइट में फ़ोटोज़ लेने के लिए अल्ट्रा वाइड है। तो यहाँ पे आप कलर शिफ्टिंग और एक्सपोजर शिफ्टिंग जो है प्राइमरी कैमरा और अल्ट्रा वाइड में आप नोटिस करने को मिल जाएगा कि थोड़ा सा आपको कलर शिफ्टिंग एक्सपोजर शिफ्टिंग यहाँ पे मिल जाएगा।
तो अगर मैक्रोज का बात करेंगे तो यहाँ पे 2 मेगापिक्सल का मैक्रो मिल जाता है जो कि इस प्राइस सेगमेंट में है। तो चलिए हम ये तो नहीं बोलेंगे बहुत गंदा है, ठीक ठाक आपको फोटोज क्लिक कर देगा, काम चलो आपको फोटोज निकल जाएगा। डे टू डे लाइफ में अगर आपको बस Instagram वगैरह पे डालना है तो वहाँ के लिए फोटोज आपको निकाल के दे देता है। तो अगर पोर्ट्रेट शॉट्स का बात करेंगे तो यहाँ पे आपको वन एक्स और टू एक्स दो मोड मिल जाता है, कुछ कुछ फिल्टर्स है वो मिल जाएगा। अच्छी बात है कि टू एक्स है क्योंकि भाई एट नाइन्टी सेंसर है तो वो कैपेबल है इस चीज़ में।
तो दोनों ही मोड में जो पोर्ट्रेट शॉट्स आप लोगे उसमें पहला चीज़ आपको नोटिस करने को ये मिलेगा कि आपको फेस बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट करता है, चिकना करता है, ब्यूटीफाई करता है। एज सिलेक्शन वगैरह में उतना कुछ कंसर्न वाला चीज़ नहीं था, धूप वगैरह में भी आप फोटोज़ ठीक ठाक निकाल सकते हो। बस वही है कि बहुत ज़्यादा ब्राइट करने के चक्कर में ज़्यादा रहता है, फेस सॉफ्ट करने के चक्कर में ज़्यादा रहता है। कैसे भी सिचुएशन में आप फोटोज़ लो, लो लाइट में लोगे तो आपको नॉइज़ लेवल जो है काफ़ी कम है, सेंसर कैपेबल है तो लो लाइट में भी आप अच्छा खासा शॉट्स जो है निकाल सकते हो, कैसा भी सिचुएशन हो। फ्लैश आप यूज़ नहीं कर सकते हो, लेकिन एक्सट्रीम डार्क में भी आप जाने के बाद वन एक्स पे तो काम चलाओ फोटोज़ निकाल लोगे।
तो अगर जूम का बात करें तो यहाँ पे आपको डिजिटली मिल जाता है ट्वेंटी एक्स तक का डिजिटल जूम, काफ़ी ज़्यादा स्टेबल भी फील होता है ये, काफ़ी अच्छा लगा हमको कि काफ़ी स्मूथ तरीके से आप जूम वगैरह कर सकते हो। यहाँ पे आप टू एक्स फाइव एक्स तक जो है अच्छा फोटोज निकाल सकते हो, बढ़िया फोटो का क्वालिटी रहेगा। टेन एक्स और ट्वेंटी एक्स पे आप जैसे ही जाओगे तो वहाँ पे स्विच होने के साथ आपको कार्टून नेटवर्क में भी आपको स्विच करना पड़ जाएगा, कोई भी यूजेबल शॉट्स आपको वहाँ पे नहीं मिलने वाला है। तो अगर फ्रंट कैमरा का बात करें तो ये सोलह मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा है, एफ टू पॉइंट फोर फाइव अपर्चर के साथ, मतलब F four two point five aperture आप कह सकते हो। ये पुराना ही सेंसर है, बहुत दिनों से चला आ रहा है। इसका फोटोज दिखाता हूँ। और बाय डिफॉल्ट जो है ब्यूटी मोड ऑन के साथ आता है।
तो इसका फ्रंट कैमरा है जो कि बाय डिफ़ॉल्ट जो है ब्यूटी मोड ऑन के साथ आता है। आप चाहो तो इसको नेचुरल मोड में ऑन कर सकते हो, लेकिन बहुत ज़्यादा डिफरेंस हमने नहीं देखा है कि इससे फ़र्क पड़ता है। बट ब्यूटीफाई अगर ज़्यादा कर रहा है, आपको लग रहा है, तो भाई नेचुरल एटलीस्ट करके आप थोड़ा सा बेहतर रिजल्ट ले सकते हो।
तो फ्रंट कैमरा में नॉर्मल मोड में फ़ोटोज़ लो या फिर पोर्ट्रेट मोड में फ़ोटोज़ लो, आपको ऐसा ही रिजल्ट मिलेगा जैसा पोर्ट्रेट मोड में फ़ोटोज़ वगैरह मिलता था। बहुत ज़्यादा ब्राइट करता है, ब्यूटीफाई करता है। बहुत जगह ऐसा फील हुआ कि फेस को एकदम इतना ज़्यादा सॉफ्ट किया हुआ है कि भाई क्या ही बोला जा सकता है, उसके चक्कर में कुछ भी कर दिया गया। अगर आपको ऐसा फ़ोटोज़ पसंद है तो ही आप ये फ़ोन लेना, नहीं तो फिर आपके लिए थोड़ा सा यहाँ पे नेचुरल वाला साइड में कम मिलेगा। लो लाइट में भी जो है अच्छा फ़ोटोज़ निकाल सकता है ये, मतलब वहाँ पे भी आपको ठीक ठाक फ़ोटोज़ मिलेगा, नाइट मोड वगैरह सब कुछ मिल जाता है। लो लाइट में पोर्ट्रेट शॉट्स थोड़ा अवॉइड करना, फ्लैश के साथ आप अच्छा एक्सपोजर वाला फ़ोटोज़ जो है निकाल सकते हो, बस ब्यूटीफाई हर जगह करेगा।
तो प्रो मोड में आप जाओगे तो यहाँ पे रॉ का पूरा सपोर्ट मिल जाएगा। I S O level जो है सिक्सटी फोर हंड्रेड तक मिल जाता है। अब फ़ोटो देखते हैं कि इसका कि कितना साइज़ में फ़ोटो लेता है। फ़ोटो तो काफ़ी फास्ट क्लिक किया है। ये हमारा रहा रॉ फोटोज़, डिटेल्स में गए एंड ट्वेंटी फोर एम बी का डेटा ये कैप्चर करता है, तो अच्छा डिटेलिंग आपको इसमें मिल जाएगा।
तो आप कैमरा ओपन करोगे तो यहीं पे आपको अल्ट्रा वाइड वन एक्स का टॉगल मिल जाएगा। यहीं से आप जूम इन जूम आउट कर सकते हो। यहाँ राइट साइड में आपको काफी सारा यहाँ पे फिल्टर्स वगैरह ऑन करने का ऑप्शन मिल जाता है। ऊपर तीन डॉट पे क्लिक करोगे auto H D R on off करने का ऑप्शन है। वीडियो में आप आते हो तो यहाँ पे कई सारा ऑप्शन मिल जाता है। अच्छी बात है, आपको पोर्ट्रेट वीडियो वगैरह सब कुछ का ऑप्शन मिल जाएगा। फोर के थर्टी एफ पी एस आप शूट कर सकते हो, ten eighty P sixty F P S switch कर सकते हो आप, ten eighty P thirty F P S भी ऑप्शन है। Ten eighty P thirty F P S में आपको अल्ट्रा वाइड पे भी काम, काम करता है। Super steady mode, ultra steady mode आप ऑन कर सकते हो। नीचे में एफ है, वहां पे क्लिक करके आप बोके मोड को इनेबल और डिसेबल कर सकते हो। स्ट्रीट मोड अलग से दिया गया है, नीचे sixteen M M, twenty four M M, forty eight M M का लेंथ दिया गया है। ऊपर जूम टैप करोगे तो auto zoom in zoom zoom out वगैरह होता है। यहाँ पे ऑटो फोकस, मैनुअल फोकस का भी ऑप्शन मिल जा, मिल जाएगा। मोड सेटिंग में आप जाओगे तो प्रो मोड का कंट्रोल है, पैनोरमा है, हाई रिजोल्यूशन मोड है, मैक्रोज है, फिल्म मोड है। फिल्म मोड में आप प्रो वीडियो मोड है, आप वो कर सकते हो, वो आप कर सकते हो। स्लो मोशन का ऑप्शन है, ten eighty P one twenty F P S, seven twenty P two forty F P S तक आप स्लो मोशन रिकॉर्ड कर सकते हैं। टाइम लैप्स का ऑप्शन है, इसमें आपको सारे कैमराज में टाइम लैप्स मिल जाएगा, फ्रंट रियर सारे में, लेकिन आपको फोर के का किसी में भी कंट्रोल नहीं है। इसके साथ साथ लॉन्ग एक्सपोजर मोड है। लॉन्ग एक्सपोजर मोड में आपको काफी सारा moving vehicle, light trail portrait और रश आवर, ये सब शॉट्स अलग से लेने के लिए ऑप्शन मिल जाता है। Dual view mode, text scanner, group portraits और टिल्ट शिफ्ट मोड, ये सब एडिशनली मिल जाता है।
अगर फोर के वीडियोस का बात करें तो यहाँ पे आपको क्लियरली एक चीज़ दिख रहा होगा कि स्टेबलाइजेशन यहाँ पे काम नहीं करता है। यहाँ पे फेस दिखेगा तो आपको फेस को प्रायोरिटी देगा, ब्राइट करेगा, बैकग्राउंड एक्सपोजर जो है ब्राइट हो जाता है। एच डी आर काम नहीं करता, ऐसा सिचुएशन में आप कर सकते हो।
और नॉर्मली शार्पनेस डिटेलिंग जो है बहुत बढ़िया है, उसमें कोई कंसर्न वाला चीज़ नहीं था। गिम्बल आप यूज़ कर सकते हो। लो लाइट का वीडियो जो है बहुत ही बढ़िया लगा हमको, कहीं भी ओवर एक्सपोज ओवर ब्राइट वाला चीज़ नहीं देखा। शॉप का हर डिटेल्स अच्छे से मेंटेन कर रहा था, ये काफ़ी अच्छा लगा हमको। और अगर आप ten T P sixty F P S record करते हो तो यहाँ पे भी आपको स्टेबलाइजेशन और ई I S मतलब ओ I S और ई I S दोनों काम करता हुआ दिख जाएगा। अच्छा क्वालिटी यहाँ तक आपको मिल जाता है, आ, कैसा भी लाइट्स वगैरह हो। और ten T P thirty F P S पे आपको बेस्ट क्वालिटी का स्टेबलाइजेशन और सारा कुछ मिल जाता है। वैसे आप सुपर स्टडी मोड भी ऑन कर सकते हो। और अगर आप लो लाइट में वीडियोस वगैरह लेते हो तो यहाँ पे भी एक्सपोजर हैंडलिंग जैसा कि हम लोगों ने पहले भी दिखाया फोर के वीडियो में, वो भी काफ़ी अच्छा था। यहाँ पे भी काफ़ी अच्छा हम अगर आप लो लाइट में वीडियोस वगैरह ten eighty P thirty F P S पर रिकॉर्ड करोगे तो जिटरिंग वगैरह बहुत कम होता है, रिफ्लेक्शंस कम आता है। और जूम भी कर सकते हो आप टेन एक्स तक आराम से जूम कर सकते हो। क्वालिटी नहीं मिलेगा, फाइव एक्स तक आपको मैक्सिमम जो है क्वालिटी मिल जाता है, ठीक ठाक आपको मिल जाता है। और अगर आप अल्ट्रा वाइड पे जाते हो तो यहाँ पे एक चीज़ ध्यान रखना कि लाइट हो ब्राइट हो तभी आप शॉर्ट्स वगैरह निकालना तभी अच्छा रहेगा, नहीं तो डिटेलिंग्स आपको बिल्कुल भी नहीं मिलेगा, खासकर लो लाइट वाले वीडियोज़ में। तो अल्ट्रा वाइड जो है सिर्फ फ़ोटोज़ लेने के लिए ही बेटर रहेगा आपके लिए I guess.
तो ये हमारा फ्रंट कैमरा है रियलमी के Narzo 70 Pro से, और आपको दिख ही रहा होगा पीछे वाला एरिया कितना ओवर एक्सपोज हो रहा है। तो फेस को प्रायोरिटी देता है रियलमी ओप्पो के सब फ़ोन्स में आपको ऐसा ही मिलेगा कुछ। थोड़ा सा अगर मूव करें ऐसे तो कुछ इस तरीके का एक्सपोजर मिलता है। जैसे ही फेस दिखेगा एक्सपोजर ऐसे हाई कर देगा तो आपका फेस डार्क नहीं होने वाला है। मैक्सिमम लोगों को ये पसंद ही आता है। कोई अगर आपको स्टेबलाइजेशन चाहिए तो थोड़ा सा ये क्रॉप करता है और स्टेबलाइज वीडियो मतलब दे देगा ठीक ठाक, मतलब ओके। और फ्रंट में भी आपको पोर्ट्रेट वीडियो मोड मिल जाता है। तो सामने से फेस पे लाइट आ रहा है, धूप आ रहा है मेरे, तो एक्सपोजर काफ़ी बढ़िया हैंडल कर रहा है। तो आप देख सकते हो कुछ बैकग्राउंड वाला एक्सपोजर जो पहले ब्राइट हो रहा था वो अब न, मतलब नहीं हो रहा है। अगर हम अंदर आ जाएँ तो एक्सपोजर ब्राइट हो जाएगा, फिर हम धूप में आ जाएँ तो एक्सपोजर बैलेंस कर लेता है। तो कुछ ऐसा ही है, काम चलाओ ही आपको मिलेगा, ऑडियो सेम जैसा ही आपको मिलता है। और डुअल व्यू मोड भी यूज़ कर सकते हो जिसमें कि फ्रंट और रियर दोनों कैमरा एक साथ ऑन रहता है। तो अब ब्लॉगिंग वगैरह करोगे तो ये थोड़ा हेल्प कर देगा। तो अभी आप सैंपल देख रहे हो, ये फ्रंट कैमरा से ten eighty P thirty F S पर रिकॉर्ड हो रहा है, लो लाइट में हम रिकॉर्ड कर रहे हैं। और यहाँ पे आपको पता है, अगर आप पहले वीडियोस देखोगे तो यहाँ पे किस तरीके का लाइट कंडीशन है और कैसा लाइट्स आता है। तो यहाँ पे थोड़ा सा लाइट है और हम अगर मूव करें इस जगह पे तो काफ़ी कम विजिबल है, बट स्टिल इतना डार्क में भी ये विजिबल है। जो ये 16 मेगापिक्सल वाला कैमरा है कुछ ऐसा ही रिजल्ट देता है F two point four five aperture के साथ। तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हो, ज़्यादा डार्क में आप मत जाओ। डे टाइम में भी देखे थे थोड़ा सा स्ट्रगल करता है, बट लो लाइट में भी ओके ओके वीडियो आपको देगा।
तो आपको सेवन ट्वेंटी पी पे पोर्ट्रेट वीडियो भी रिकॉर्ड करने का ऑप्शन मिल जाएगा। जनरली इस प्राइस प्राइस सेगमेंट में आपको जल्दी नहीं मिलता है। और रियर से अगर आप कुछ बोलते हो तो कुछ इस तरीके का ऑडियो आपको मिलने वाला है, नॉइज़ वगैरह का भी आपको आइडिया मिल चुका होगा।
और अगर स्लो मोशन का क्वालिटी बोले तो वो काफ़ी बढ़िया है, क्योंकि ये 890 जो सेंसर है वो बहुत ज़्यादा कैपेबल है स्लो मोशन के लिए।
अगर एंड में बैटरी का बात करें तो यहाँ पे भाई एक दिन पाँच घंटा हुआ है और करीब डेढ़ घंटा हम लोग यूज़ किए हैं इस फ़ोन को, बहुत ज़्यादा हेवी यूजेस नहीं किए हैं। ठीक ठाक आपको बैटरी यहाँ पे मिल जाएगा, तो आप आराम से दो दिन आपको यूज़ कर सकते हो नॉर्मल यूजेस में, एक दिन तो आपका हेवी यूजेस में आराम से चलेगा।
तो भाई अगर प्राइस सेगमेंट के हिसाब से देखें तो इस प्राइस रेंज में आपको काफ़ी सारा फ़ोन्स और कंपटीशन में है। आप कमेंट करके बताओ, मतलब कि कम्युनिटी पोस्ट में हम लोगों ने वोटिंग भी डाल के रखा और कुछ दिन बाद हम लोग वीवो टी थ्री भी ऑर्डर करने वाले हैं, उसका भी रिव्यू वगैरह इसके साथ कंपेयर वगैरह सारा कुछ करने वाले हैं। आप वहाँ पे पोल करके डाल सकते हो कि कौन सा फोन के साथ आपको कंपेयर वगैरह देखना है। ओवरऑल हम बोले तो ये ठीक ठाक फोन आपको मिल जाएगा, लो लाइट कैपेबिलिटी बढ़िया है, normally day to day life में बढ़िया फोटोज निकालता है, लेकिन सबसे इरिटेटिंग चीज है इसका ब्यूटीफाई करना, ओवर ब्राइट करना, ये सब चीजें अगर ठीक हो जाए तो और बेहतर हो जाए। कहीं ना कहीं बोल सकते हैं कि प्राइस सेगमेंट के हिसाब से ये फोन गर्दा उड़ाता है। आप भी गर्दा उड़ाइए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।